Hello, hello.
ये जो पब्लिक है ये सब जानती है, पब्लिक है। ए बाबू, Ye Public है, पब्लिक।
नमस्कार, India TV में आपका स्वागत है। मैं हूं जितेंद्र चौहान और आप देख रहे हैं हमारी खास पेशकश Ye Public Hai Sab Jaanti Hai। इस वक्त हम हैं एटा जिले में और एटा जिले की मारहरा विधानसभा में आए हैं। आपको बता दें कि एटा में चार विधानसभा पड़ती हैं और 2017 के चुनाव में चारों सीटों पर BJP जीत कर आई थी। उससे पहले ये सपा का गढ़ माना जाता था, लेकिन 2017 में BJP ने यहाँ पर कर्री सेंध लगाई और इन चारों सीटों को जीत कर आई है। आपको बता दें कि इस बार की जनता है क्या सोच रही है, वाकई में क्या BJP द्वारा इन चारों सीटों पर जीत कर आएगी नहीं आएगी? मारहरा क्षेत्र में क्या पिछले पाँच सालों में सरकार का कामकाज कैसा रहा है, विधायक की क्या यहाँ पे काम किए हैं, विकास किया है कि नहीं किया, लोगों से जानेंगे क्योंकि पब्लिक है सब जानती है, उनसे ही बात करेंगे कि पिछले पाँच सालों में क्या कुछ इस क्षेत्र में विकास हुआ कि नहीं हुआ है। तमाम जो लोग हैं यहाँ पे आप देखेंगे कि यहाँ पर खड़े हैं, हम कोतवाली मारहरा के बाहर ही यहाँ पे खड़े हैं और इन सब लोगों से बात करेंगे। बाबूजी, आपसे जानना चाहूँगा कि चुनाव अब आने वाले हैं, बीस तारीख को यहाँ पर चुनाव होना है और तमाम पार्टियां वादे तो कर ही रही हैं, लेकिन ये बताइए कि पिछले पाँच सालों में क्या इस क्षेत्र में मरहरा विधान मारहरा जो विधानसभा है और जो विधायक साहब हैं यहाँ के, उन्होंने कुछ विकास कार्य इधर किए कि नहीं किए हैं?
जी। सब विकास कार्य हुआ है। जैसी हमारी सरकार आई, BJP की सरकार जब आई, तो बताया जाता कुछ रोडों पर तारकोल की जगह काली पन्नी बिछाकर फोटो भेज दिए गए।
अच्छा, मतलब 2017 के बाद या उससे पहले?
हाँ, और जी उससे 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 पहले जैसी सरकार बनी, रात भर में दूसरी रात में रोड बन के कंप्लीट हो गया।
अच्छा,
ऐसे भी रोड मारहरा क्षेत्र में ही है।
अच्छा,
और रहा कार का काम हुआ है, मेडिकल कॉलेज मिला,
एटा को जो मिला है,
एटा जो मिला है मेडिकल कॉलेज मिला है। लेकिन इस समय वर्तमान में टीटू या कोई भी सपा का कैंडिडेट अच्छा आता है तो Virendra लोधी कमज़ोर पड़ेंगे, विधायक हैं, क्योंकि लोग उनसे संतुष्ट नहीं है।
जो कि अभी के विधायक हैं,
लेकिन BJP का गढ़ है, ये सच है। ये टीटू आ जाएं
मतलब आप क्या कह रहे हैं कि अगर कोई दूसरा कैंडिडेट आ जाता है तो शायद जो BJP के,
तो श्योरिटी श्योरिटी है, तो श्योरिटी है जीतेंगे।
तो आपको ऐसा क्यों लग रहा है कि जो Virendra सिंह लोधी हैं, जो अभी स्थानीय विधायक हैं, वो कमजोर पड़ जाएंगे? ऐसा क्यों?
कमजोरियों के उनका जनसंपर्क कटा रहा है।
क्या वाकई में नाराजगी है जनता के अंदर जो विधायक विधायक हैं यहाँ के?
जनता की नाराजगी पूरे Uttar Pradesh की है। जनता Uttar Pradesh की बदलाव चाहती है और मारहरा विधान मारहरा विधानसभा मारहरा विधानसभा में बदलाव होगा क्योंकि जब से पाँच साल से सरकार आई है, रोडों पर गाड़ी चलाना मुश्किल है, पैदल नहीं चल सकते।
अभी यहाँ की बात करते हैं ना, Uttar Pradesh का अपनी, क्योंकि आप यहाँ रहते हैं। क्यों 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 ऐसा क्यों कह?
आप पिदौरा से आप आप पिदौरा से जैसे ही निकलेंगे नहर के लिए पीएसी वाले रोड पे, आपको गड्ढे, आप कहीं गाड़ी नहीं बचा सकते, सामने से गाड़ी आ जाएगी, आप गाड़ी नहीं बचा पाएंगे।
क्या सड़कें खराब हैं?
क्योंकि साइटें बिल्कुल कटी हुई हैं, पाँच साल में पाँच गिट्टी नहीं डरी हैं, बिल्कुल नहीं बनी।
मतलब सड़कें नहीं बन पाई इधर के क्षेत्र की।
गड्ढा मुक्त उत्तर प्रदेश छोड़िए, गड्ढा मुक्त एक सड़क नहीं हुई।
लेकिन हाईवे हाईवे वगैरह तो आसपास काफ़ी बने हैं।
आम जनता से आप बात कर रहे हैं सर, आम जनता इन रोडों पर चल रही है, हाईवे पे हम लोगों से क्या मतलब साहब, हम बाइक और गाड़ी वाले थोड़ी हैं, हमें तो साइकिल से और बाइक से जाना है, हम तो सिंगल रोडों की बात करेंगे, हाईवे पे तो जाएंगे नहीं। हम लोग अपने किसान हैं, किसान से अपना गांव से आएगा खादी का कट्टा उठाने तो साइकिल से आएगा, अब पता चला पचास किलो का कट्टा पीछे रखा है साइकिल का, गड्ढे में कई गाड़ी साइकिल ही टूट जाती है, जो बाइक टूट जाती है, जो छोटे रोड है वो कोई नहीं बने।
मतलब जो सड़कों सड़, सड़कों से जुड़ी हुई सड़कें आती हैं वो टूटी पड़ी हैं।
और महंगाई की तो आप पूछिए ही मत ही, महंगाई तो आसमान छू रही है। जो चार सौ रुपये का, साढ़े चार सौ रुपये का सिलेंडर लाते थे हम, आज एक हज़ार रुपये का सिलेंडर आ रहा है। जो हम खादी और खेतों में जुताई चल रही थी, एक सौ बीस रुपये, आज दो सौ रुपये जुताई हो गई, क्योंकि डीजल इतना महंगा है।
मतलब महंगाई भी बहुत परेशान कर रही है।
महंगाई की सबसे ज़्यादा मार है, महंगाई से किसान दुखी है। किसान पूरी रात गाय को रखाता है, बाजारों को रखाता है, दिन में अपनी सिंचाई करने के लिए बहुत परेशानी है साहब, जिसका कोई जवाब नहीं।
हमारे पशु भी परेशानी। ये किसान हैं और कह रहे हैं कि महंगाई तो परेशानी है ही है, साथ ही साथ जो आवारा पशु हैं, हम जहां भी जा रहे हैं ये समस्या सामने आ रही है इस क्षेत्र की, खास तौर से कि जो आवारा पशु हैं काफ़ी परेशान कर रहे हैं। कुछ और लोगों से बात करेंगे। भैया आप बताओ कि जैसे कि बता रहे हैं कि पशुओं से परेशान हैं, किसान परेशान हैं, सड़कें नहीं बनी हैं, और इस बार जब चुनाव आप वोट डालने जाओगे तो क्या मुद्दे आप लोगों के रहेंगे कि हाँ हम इन मुद्दों के आधार पर वोट वोटिंग करेंगे?
मुद्दे तो देखो, पहला मुद्दा तो यही था महंगाई का, सिलेंडर का बात है, इतना महंगा है। दूसरा बदलाव होना चाहिए, इन पाँच सालों में कुछ लगा नहीं। बात ये विधायक की कर रहे थे आप, कोई संपर्क नहीं है, ऐसा लगता नहीं है विधायक है या नहीं है। तो बदलाव चाहिए सर, चाहिए।
क्या वाकई में आपको लग रहा है कि बदलाव जो लोग बता रहे हैं कि बदलाव होगा या विधायक ने अच्छा काम नहीं किया है?
विधायक में वाकई में अच्छा काम नहीं किया। टीटू गौरव भैया वो बहुत बहुत अच्छे हैं और पिछली बार हमारे यहाँ पिछली बार भी हमारे यहाँ पर गए थे और उन्होंने हमारे लिए स्कूल भी दिया है।
हाँ,
और Virendra को Virendra विधायक हैं, इन्होंने हमारे गांव गांव के लोगों ने इनको लिए चंदा भी दिया था। जब ये विधायकी पर लड़े थे, इन्होंने आज तक गोपालपुर में, हमारा गांव गोपालपुर पड़ता है, उन्होंने आज तक हमारे गांव में उजक के नहीं देखा।
चुनावों में इस बार मुद्दे क्या रहने वाले हैं, क्योंकि वोटिंग जल्दी हो जाएगी इस क्षेत्र में और तीसरे फेज चरण में चुनाव वोटिंग होनी है यहाँ पे, तो ऐसे में आप लोगों ने क्या मन बना है कि क्या इस बार किस आधार पर वोटिंग करेंगे?
देखिए, भयमुक्त समाज हमको मिला है इस समय योगी जी की गवर्नमेंट में। इससे पहले लूटपाट काफ़ी होती थी। मारहरा से एटा चले जाइए, पी एस सी वाई रोड पर चले जाइए, कहीं भी चले जाइए, आए दिन पकड़ लेते थे व्यापारी को, वैसे परेशान किया जाता था। और ये जो राशन वगैरह मिल रहा है, इससे पहले कभी नहीं मिला जनता को।
गरीब जनता को राशन मिल रहा है, ये जनधन योजना है या ये उज्ज्वला योजना है, ये काफ़ी चीज़ें योगी जी की गवर्नमेंट में मिली।
मतलब आपका कहने की सरकार ने काम भी किए हैं,
काम किया है, काफ़ी अच्छे काम किए हैं और एक बार मौका और देना चाहिए सरकार को जिससे ये सारी चीज़ें समाप्त हो जाएं।
ये कह रहे हैं कि काम हुआ है, मौका भी देना चाहिए। क्या लगता है वाकई में आपको भी कि मौका देना चाहिए, काम अच्छा हुआ है? लेकिन जनता तो बहुत सी ये भी कह रही है कि विधायक का संपर्क ही नहीं रहा, बिल्कुल भी सड़कें टूटी पड़ी हैं।
नहीं, ये बात मैं मान सकता हूँ, थोड़ी देर के लिए विधायक संपर्क में न रहा हो, लेकिन वास्तविकता तो ये है, वास्तविकता तो ये है कि भयमुक्त की बात इन्होंने बताई है। इसके अलावा जो महंगाई की बात लोग बार बार करते हैं, विषय इतनी बड़ी भयंकर घटना घट गई, इतनी बड़ी त्रासदी से हम लोग गुजर के चुके हैं, कोरोना जैसी बीमारी से आखिर धन का पूर्ति कहाँ से होगी? दूसरी, एक एक गरीब को निचले स्तर तक के आदमी तक के लिए मुफ्त में गल्ला, राशन पानी मिल रहा है। आज तक की किसी गवर्नमेंट ने ऐसा करके कभी दिया? ये सारी व्यवस्था BJP के माध्यम से इस, इस बार हुआ है।
लेकिन लेकिन ये फ्री व्यवस्था तो दिल्ली से शुरू हुई है, दिल्ली के मॉडल को सब अपना रहे हैं, फ्री बांटो सरकार बना लो अपना।
नहीं, ये बात अपनी जगह सही है, लेकिन व्यवस्था तो कम से कम मतलब प्रदेश स्तर से ही की गई है। हर आदमी के लिए जो पहले रिश्वतखोरी चलती थी वो सारी की सारी यहाँ के यहाँ खत्म हो गई। दो हजार रुपये वहाँ से चल के आते हैं सीधे।
लेकिन अब अब सरकारें जनता को डायरेक्ट रिश्वत दे रही हैं, फ्री में बांट रही हैं सब चीज़ें, वो भी तो रिश्वत ही है एक तरीके।
नहीं, ये रिश्वत नहीं है सब, ये मजबूरी है। भूखा मरने जा रहा है, मरने वाले के लिए मर, जो भूखा मरने जा रहा है उसकी जान बचाना पहले जरूरी है। महंगाई तो आती रहेगी जाती रहेगी। सिलेंडर पहले पहले भी बिकता था नौ सौ और हज़ार और बारह सौ रुपये में, ब्लैक में पंद्रह सौ रुपये तक बिका था, तब ये लोग महंगाई वाले कहाँ चले गए थे?
स्वास्थ्य सुविधा कैसी है यहाँ पे, जो कि मेडिकल कॉलेज बता रहे हैं मिला है उसकी,
वो अभी चालू नहीं हो पाया है पूरी तरह से, कुछ पार्सल ही चल रहा है, उससे सुविधा तो मिलेगी।
लेकिन कुछ तो पार्शली चल रहा है,
और बेरोजगारी का तरफ कोई ध्यान नहीं दिया गया है। बे बेरोजगार बच्चे बहुत घूम रहे हैं। महंगाई बहुत काफ़ी हो गई है, चरम सीमा पर है महंगाई। इस वजह से कुछ लोग चाहते हैं कि परिवर्तन तो होना चाहिए।
परिवर्तन होना चाहिए। अच्छा ये बताइए कि जो स्थानीय मुद्दे जैसे होते हैं, चाहे बिजली पानी की बात करें या सड़कों की बात करें, शिक्षा व्यवस्था की बात करें, तो उस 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 मामले में ये क्षेत्र जो मारहरा क्षेत्र है विधानसभा कैसा है?
शिक्षा विभाग में भी कोरोना की वजह से कोई वो नहीं हो पाई पढ़ाई। और विकास के मामले
नहीं, कुछ नया स्कूल खुल पाया है पिछले कुछ पाँच सालों में, या कोई नया इंटर कॉलेज बना हो, डिग्री कॉलेज बना हो इस क्षेत्र में?
नहीं नहीं, कुछ नहीं बना है, नहीं बना है,
जबकि सरकार तो कहती है कि हमने विकास कार्य बहुत किए हैं।
नहीं कुछ नहीं बना है।
आप बताइए कि इस क्षेत्र में पिछले पाँच सालों के सरकार तो दावे खूब करती है, कोई भी सरकार हो चाहे वो किसी किसी की भी हो, तो शिक्षा के क्षेत्र में कुछ सुधार नजर आया आपको इधर?
जी बिल्कुल, शिक्षा के क्षेत्र में सुधार नज़र आया है। जो बच्चे मतलब तो गली गली जो आंगनबाड़ी के बच्चे वहीं पढ़ने आ रहे हैं, जो बच्चे वहाँ नहीं पढ़ पा रहे हैं सरकारी स्कूलों में उन्हें लाभ मिल रहा है बच्चों को।
नहीं, कुछ नया बन पाया स्कूल कॉलेजेस वगैरह, नहीं भर्तियाँ हुई टीचरों की कुछ,
अब वैकेंसी में थोड़ा लेट है, लेकिन वैकेंसी होंगी, उस उस पर गवर्नमेंट काम कर रही है अपना।
कुछ नया स्कूल कॉलेज खुले खुला इस क्षेत्र में? नहीं खुला कुछ?
जी बिल्कुल, तीन चार कॉलेज वगैरह अच्छे खुले हुए हैं प्राइवेट, अच्छे अच्छे कॉलेज।
प्राइवेट खुले ना, सरकारी की बात कीजिए ना, सरकार ने क्या दिया आप लोगों को?
सरकार ने बेहतर प्लेसमेंट दिया, सरकार काम कर रही है सर, सरकार काम कर रही है।
काम कर रही है। भैया ये तो कह रहे हैं कि काम कर रही है और खुलेंगे स्कूल वगैरह।
ये सब गुलामी बनाने की ज़रूरत है। आप अगर किसी को गुलाम बनाना है तो आप उसे मुफ्त में रोटी देना सीख जाइए। वो गुलाम, एक सेकंड में आपको बता दूँ, राशन की बात चल रही थी। राशन अगर तुम किसी को फ्री, हमको ज़रूरत किसकी है सर?
देखिए अगर किसी किसी गरीब को अगर ज़रूरत सुनिए, अगर किसी गरीब को अगर कोई इस योग्य नहीं है कि उसको अपना भोजन कर पा रहा है तो सरकार दे रही है तो उसमें बुराई क्या है?
नहीं, अभी जो बिजली बिल घटाए थे, जब कोरोना महामारी थी तब फ्री बोला था, किसी का फ्री हुआ था सर? मुझे बता दीजिए अभी।
क्या फ्री हुआ था?
जो जो कने जो आप बिल बताया था कि दो महीने का माफ़ हो जाएगा, किसी का माफ़ हुआ?
लेकिन अब तो योग अब तो अब तो अखिलेश वादा कर रहे हैं तीन सौ यूनिट फ्री दे देंगे।
वो तीन सौ यूनिट बिजली फ्री दे रहे हैं, वो देंगे? उन्होंने वायदा जो किया है वो कर निभाया है?
देंगे? पैसा कहाँ से आएगा? इक्कीस हज़ार करोड़ रुपए चाहिए साल का।
इक्कीस हजार करोड़ चाहिए जो अभी रोज नाम बदलने में पैसा कहाँ से आ रहा है? रोज जगहों के नाम बदलने जा रहे हैं, रोज रोज शहरों के नाम बदले जा रहे हैं।
आप बताइए आई आप बताइए कि इस क्षेत्र में कानून व्यवस्था कैसी है? क्या पहले के मुकाबले को सुधरी है?
कानून व्यवस्था साहब बहुत ख़राब चल रही है। मैं एससी समाज से हूँ। एस सी पे बहुत ज़्यादा अत्याचार हो रहा है, कहीं कोई सुनवाई नहीं होती है और भ्रष्टाचार से सर बहुत लोग एससी का बहुत परेशान है। जी
क्यों आपको ऐसा लग रहा है कि बहुत परेशानी है आप लोगों को?
परेशानी सर ये नहीं, सबका साथ सबका विकास केवल अनाज और ये रिफाइंड वगैरह देने से नहीं होता है।
जबकि सरकार तो कहती है सबका साथ सबका विकास, हम सबको साथ लेके चल रहे हैं।
गरीबों की तरफ भी नज़र रखी जाती है, कहाँ को इसके पास परेशानी। मैं सर मारा इसमें कस्बे से ही हूँ और मैं आज भी अपने यहाँ से ये परेशान हूँ। मैं कई बार एप्लीकेशन दे चुका हूँ विधायक जी के पास, ना तो मेरे मैं सर पानी के लिए दे चुका हूँ और लाइट के लिए दे चुका हूँ।
किस चीज़ की एप्लीकेशन?
जो संसद निधि से लट्ठे वगैरह जो भी आए थे वो मेरे गली में आज तक नहीं पहुँचा है। किसी उद्योगपति के ज़रिए से या के उखाड़ा और गड़ाई के ज़रिए से कैसे भी, लेकिन वो काम नहीं होके दिया है,
लेकिन सरकारी मदद आपको नहीं मिली, आपका ये कहना है?
कोई मदद नहीं मिली सर।
हमारा तो प्रश्न एक ही है और उत्तर भी यही है कि हम तो सुरक्षित हैं, सेफ है, हमें कोई दिक्कत नहीं है इस समय सरकार में। हम तो सकून मतलब सुकून से रह रहे हैं।
देखिए सबके अपने अपने व्यू हैं।
जो सुकून से नहीं रह पाते थे वो सुकून है हमारे लिए।
हाँ, आप आप कुछ कहना चाहते
हमारे गांव में भैंसियाँ तक दिन में खुल जाती।
साफ और शुद्ध बात है।
क्या खुल जाती है?
भैंसियाँ जब अखिलेश की सरकार थी तो गांव में भैंसियाँ तक खुल जाती दिन में, लेकिन अब ऐसा कुछ नहीं है, गुंडागर्दी नहीं है इस सरकार से, इसलिए फ़ायदा है कि गुंडागर्दी नहीं है।
बाहर बंधी रहती है, सब सेफ है, बस।
और रही बात अनाज की, हर घर मिल रहा है अनाज, हर घर अनाज मिल रहा है, बिजली मिल रही है, टाइम टू टाइम बिजली आ रही है और अनाज भी मिल रहा है। ऐसा नहीं है कि किसी को दलाली देनी पड़ी है।
जो गांव देहात के लोग होते हैं वो पढ़ना चाहते हैं, लेकिन वो गरीबी के कारण से पढ़ नहीं पाते और जो सीमित संसाधन है क्योंकि क्षेत्र में होते हैं इसलिए वो आगे बढ़ भी नहीं पाते हैं। जी आप कुछ कहना चाहते हैं बाबू जी?
देखिए साहब, जहाँ महंगाई का सवाल है, किसान नहीं, वही तो
महंगाई की बात तो सर हो ही रही है, लेकिन जो अब शिक्षा व्यवस्था की बात इस बच्चे ने करी है कि वो पढ़ना चाहता है आगे, लेकिन उसके पैसे नहीं पढ़ने के लिए, तो सरकार ऐसे ऐसे लोगों पर ध्यान क्यों नहीं देती है?
वो तो बात सही है कि जो आपका कहना है सरकार को इस बात का ध्यान देना चाहिए, लेकिन विद्यालय गवर्नमेंट ने खुलवाए हैं, आईटीआई खुलवाई है यहाँ, और उसके लिए विद्यालय जाने के बाद ही शिक्षा मिलेगी। बहुत से विद्यालय ऐसे हैं जहाँ बिल्कुल निःशुल्क सेवा भी दी जाती है।
ये कह रहे हैं आईटीआई यहाँ पे खुली है, स्कूल भी और खुल रहे हैं, क्या वाकई में कोई आईटीआई खुली?
आईटीआई प्राइवेट आईटीआई यहाँ खुली हुई है एक।
प्राइवेट से, प्राइवेट तो बहुत खुलती है, वो तो बिजनेस बिजनेस है एक तरीके से, लेकिन सरकारी की बात कीजिए।
सरकारी सरकारी आईटीआई Marhra में नहीं।
शिक्षा व्यवस्था सारी बेकार है सर।
शिक्षा व्यवस्था
सरकारी जितनी शिक्षा व्यवस्था है सारी बेकार है। और जो भी विकास की बात है ऊपर सरकार से आ रहा है, लेकिन जन जन तक यहाँ नहीं पहुँच पा रहा है। जो रोड मार्ग की बात है, काफ़ी रोड जर्जर हैं, गड्ढे हैं। जब पाँच साल समय पूरा होना आता है तब वो गड्ढे भर दिए जाते हैं। लेकिन ये बोल रहे थे भाई साहब के भैंसें चोरी हो जाती हैं अखिलेश की सरकार में या योगी सरकार में, ये तो सर किसी भी सरकार में हो सकता है, लेकिन इसके लिए कानून व्यवस्था बनी हुई है। कानून व्यवस्था पहले से पहले से अच्छी है,
कानून व्यवस्था पहले से पहले है,
काफ़ी इम्प्रूव है।
लेकिन शिक्षा का जो वह है, शिक्षा बिल्कुल बेकार हो चुकी है, उसके लिए कोई काम नहीं कर रही है सरकार। और यहाँ के जो विधायक जी हैं वो जन जन तक नहीं पहुँच पाते हैं, वो कुछ सीमित कुछ सीमित लोगों तक ही पहुँच पाते हैं।
मैं वो शायद चुनाव जीतने के बाद से मेरे अंदाज से शायद एक आधी बार आए होंगे यहाँ पे।
यहाँ जन जन तक हम बड़े बाजार यहाँ मेन मार्केट में रहते हैं, आज तक हमने विधायक जी की शकल चुनाव जीतने के बाद नहीं देखी। वो हैं जो कुछ ही लोगों तक सीमित रह गए हैं यहाँ तक, जहाँ उनका।
दिए BJP को हर कम्युनिटी दी है, मगर वो क्या है एक विशेष वर्ग से ही रखते हैं अपना संबंध कि उनकी जाति के हैं तो जाति समीकरण वो ज़्यादा कर रहे हैं BJP के विधायक अभी। हाँ हाँ।
हालांकि कहते हैं कि मैं उसी पे आने वाला था कि इस क्षेत्र में जो लोध राजपूत हैं उनका दबदबा काफ़ी रहता है, लेकिन यादव भी अच्छी बोल बोल जाती है इधर, तो क्या ऐसे में इस बार क्या टक्कर होगी या फिर दोबारा से वही जातीय समीकरण चलेंगे, विकास चलेगा?
नहीं नहीं नहीं, टक्कर होगी और बदलाव होना चाहिए। हर बार चांस सबको देना चाहिए और सत्ता बदलेगी। हाँ।
कुछ और लोगों से हम बात करेंगे। हम ये तो कह रहे हैं कि बदलाव होगा इधर और लोगों में गुस्सा बहुत है कि विकास नहीं हुआ है, जो विधायक थे यहाँ के वो भी संपर्क में नहीं आते थे।
लौट के BJP सरकार ही आएगी खूब विकास हुआ है। हाँ जो कह रहे हैं वो।
ये तो कह रहे हैं विकास बहुत हुआ है।
नहीं, मैं भी इस बात को मानता हूँ, विकास हुआ, पर्याप्त विकास हुआ है। और रही बात बेरोजगारी की, जब तक जनसंख्या नियंत्रण नहीं होगा, बेरोजगारी सरकार किसी की भी आए, और जो शिक्षित हैं, जो पढ़े लिखे हैं, उनको सबको सर्विस मिल रही है, कायदे से रह रहे हैं। लेकिन जो शिक्षा माफिया थे, जिन्होंने बिना शिक्षा के, प्लीज जी जी जी,
एक लड़का एक लड़का यहाँ पर खड़ा है, वो पढ़ना चाहता है आगे, कह रहा है कि मेरे पास, मैं आगे पढ़ नहीं पा रहा हूँ।
तो इनको जानकारी नहीं है, हर विद्यालय में स्कॉलरशिप मिल रही है ये, लेकिन ये जान नहीं पा रहे यहाँ तक, इनको जानकारी नहीं है इस चीज़ की। हाई स्कूल से लेकर इंटर तक स्कॉलरशिप आती है, उसके ऊपर चले जाइए स्कॉलरशिप मिलती है।
नहीं, मैं ये कह रहा था भाई साहब, मेडिकल कॉलेज अभी बन के तैयार हो रहा है। इससे पहले यहाँ के लोगों को अलीगढ़ यूनिवर्सिटी में जाना पड़ता था इलाज के अभाव में। आज जब हमारे पास बन के तैयार हो जाएगा तो हमको इतनी दूर नहीं जाना पड़ेगा।
तो सेंटर सेंटर सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से आया ना, स्टेट गवर्नमेंट ने इधर क्या
गवर्नमेंट कर रही है। नहीं, सेंट्रल डबल इंजन की सरकार है सर, सेंट्रल गवर्नमेंट का ये तो एक ही बात है ना, योगी जी और मोदी जी।
नहीं तो फिर अगर क्या कहते हैं अखिलेश की सरकार इधर आ जाती है, बसपा की सरकार आ जाती है, तो फिर कैसे काम होगा?
अखिलेश की सरकार आ जाए, देखिए ये अखिलेश की सरकार आ जाएगी तो आप सर यहाँ से निकल करके पाँच किलोमीटर पाँच किलोमीटर नहीं जा सकते आप।
आप पाँच किलोमीटर नहीं जा सकते, आप बाइक से जाएंगे बाइक छिन जाएगी, साइकिल से जाएंगे साइकिल छिन जाएगी। आप कुछ जमा पूंजी ब्याह शादी जी, कानून व्यवस्था उनके राज्य में ठीक नहीं रहती।
कानून व्यवस्था ठीक नहीं है। कानून व्यवस्था ठीक है किसके राज्य में?
अखिलेश जी के में अभी ठीक है, बिल्कुल चाक चौबंद है।
अभी ठीक है? देखिए इनका कहना है कि हाँ जी, आप कुछ कह रहे थे, क्या बताइए?
हाँ BJP बहुत बढ़िया काम कर रही है, मगर ये विधायक बेकार है।
अच्छा चलिए, विधायक बेकार है, क्यों बेकार है?
ये ये हमारे जगह क्षेत्र को बिल्कुल बेकार।
विधायक विधायक तो BJP के ही है।
काऊ मतलब को ना है, ये बिल्कुल बेकार आदमी है।
हाँ?
ना कहू आए, ना कहू गए, ना कहू कुछ काम। इनके इनके राज्य में तो कुछ काम ही ना है, ये तो विधायक है ही ना।
तो योगी का काम कैसा है?
ये सब बढ़िया है, सब बेहतरीन है, कोई दिक्कत नहीं है।
सब बढ़िया है, लेकिन विधायक तो BJP के ही है ना।
काम ही ना करते का मालूम का BJP के काहे के हैं, हमें ना मालूम। ये विधायक बेकार है बिल्कुल,
देखिए अगर कुछ यहाँ पर काम हुआ हो तो वो सरकार की तरफ से ही हुआ होगा ना, अब विधायक ही विधायक ही लेके आए होंगे।
कुछ हुआ ही नहीं है, कुछ हुआ ही नहीं है।
नहीं ये तो गिना रहे हैं कि मेडिकल कॉलेज यहाँ पर आ रहा है, सड़कें बनी हुई हैं, स्कूल अच्छे बन गए हैं, तो सब गिना रहे हैं यहाँ पे बैठ के।
तो वहाँ भैया हमारे वो दूसरे विधायक के अंडर में है, हमारे अंडर में थोड़ी है। भैया हमारे विधायक के अंडर में जो काम है वो ना है भाई।
हमारे क्षेत्र में नहीं हुआ।
देखिए ये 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 जनता है मारहरा की जो बता रही है कि किस तरीके से पिछले पाँच सालों में, देखिए एक ये बड़ी अच्छी मूछे को ताव मार के आए हैं इधर। आप बताइए कि जैसे कि सब लोगों ने बताया कि यहाँ पे शिक्षा व्यवस्था उतनी अच्छी नहीं है, सड़कें नहीं बनी हुई हैं, तो इस बार आप बताइए चुनाव में इस बार जनता के मुद्दे क्या रहेंगे इस बार यहाँ पे?
जनता के मुद्दे यही रहेंगे कि बदलाव होना चाहिए। यहाँ के जो विधायक थे वो किसी को देखते ही नहीं थे, अपना पक्ष का वो करते थे।
सब लोगों की यहाँ पर अपनी अपनी राय है, क्योंकि पब्लिक है, सब जानती है। बताया है उन्होंने कि किस तरीके से जो यहाँ के विधायक हैं Virendra सिंह लोधी, वो जनता से कटे हुए रहे हैं। यही कारण है कि लोगों में थोड़ा गुस्सा है और वो कह रहे हैं कि बदलाव होना चाहिए। आखिर बदलाव किस रूप में होगा, जो जब वोटिंग होगी किस आधार पर वोटिंग होती है, और जब 10 मार्च को रिजल्ट आएंगे तो क्या रिजल्ट यहाँ पर आता है, क्या जनता का जो कहना है कि बदलाव होगा वो बदलाव होता है कि नहीं होता, 10 तारीख को मार्च को पता चल जाएगा, क्योंकि पब्लिक है, सब जानती है।